हाई एवरीवन वेलकम टू आग चैनल अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आते हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू अपडेट के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करें आज हम इस वीडियो में जालेंगे टाइम पर भोजन ना करने के निक्सान टाइम पर भोजन ना करने से हम किसी भी टाइम कुछ भी खा लेते हैं ऐसा करना बोडी पर दूरा आसर डालता है इसलिए ऐसा ना करें और टाइम पर खाना खाना शुरू करें भोजन करना हेल्ट के लिए बहुत जरूरी होता है खाने से एनर्जी मिलती है जिसके हम दिन भर काम कर पाते हैं खाने का भी एक विश्यत टाइम होता है और अधिक टाइम तब ढूगा रहने से इसके निगेटिव प्रभाव बॉडि पर दिखाई देते हैं खाना खाने का भी एक सही टाइम होता है वह से लोग इस बात की गंभिर्टा को नहीं समझते हैं और बहुत ज़्यादा देश से खाना खाते हैं लेकिन टाइम पर खाना ना खाना हेल्ट के लिए हानिक कारक होता है तो आए जानते हैं कि टाइम पर खाना ना खाने के क्या नुक्सान होते हैं पहला नुक्साने वजन बढ़ जाता है सही टाइम पर खाना ना खाने से पेज ज़्यादा टाइम भुगा रहता है और फिर हेवी खाना खाने से पाचन तंत्र पर दबबाव पड़ता है पाचन तंत्र ऐसे में खानी को तेजी से पचा नहीं पाता और मोटापा बढ़ने का खत्रा पैदा हो जाता है दूसरा है आलसी होना हमारा पाचन तंत्र हर टाइम एक्टिव नहीं रहता है टाइम पर ना खाने की वज़े से पाचन तंत्र खाने को धीरे धीरे पचाता है और खाना आसानी से ना पज़ पाने की कारण आपको आलत मैसिस होता है सीटरा है कोलेस्ट्रॉल का स्टर बढ़ जाना सही टाइम पर ना खाने से या सिर अनहेल्डी खाना खाने से बोड़ी में कोलेस्ट्रॉल का स्टर बढ़ जाता है दिन भर में आपको 6 बार थोड़ा थोड़ा करके खाना चाहिए और गलट टाइम पर खाने और अनहल्दी खाना खाने से बोड़ी और स्वस्थ रहती है और लास्ट में हैं तनाव से ग्रसित हो जाना There can be stress when you skip food जी हाँ, टाइम पर खाना ना खाने से भी तनाव हो जाता है सही टाइम पर खाना ना खाने से अक्सर आपके खाने का रूटिन भी गड़ जाता है अगर आप लंज और डिनर वेडिस से करते हैं तो आप सही टाइम पर सो नहीं पाते हैं इससे नीन की इदी प्राब्लम हो जाती हैं और थिस से नीन ना आना कनाव से ग्रसिट होने का कारण होता है तो पेंस आज से ही अपने खाने का टाइम केबल बना ले और हेल्दी रहें आज का हमारा वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बता है हमारे वीडियो को लाइक शेयर करे और चानल को सब्सक्राइब भी तरूर करे थैंक्स पर वाचिंग